दोस्तों वीवो लेके आने वाला है इंडिया में अपना नया स्मार्टफोन जो कि आने वाला है vivo Y fifty. आज आप इस वीडियो को एंड तक देखते रहना, बात करते हैं इसके specification के ऊपर और मेरा ओपिनियन आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। दोस्तों ऐसे में आगे बढ़ते हैं इस वीडियो में, चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले मैं आपको एक बात बता दूं, अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो यार सब्सक्राइब कर दो। और यहाँ पे मैं सबसे पहले और एक बात बता दूं, इसकी जो प्राइस होने वाली है ना vivo Y fifty की, वो अभी मैं बता देता हूँ। इसकी प्राइस होने वाली है सत्रह हज़ार नौ सौ नब्बे, जो कि ये एट जी बी रैम और one twenty eight G B के स्टोरेज वेरिएंट में आएगा। और यहाँ पे जो इसके कलर्स होने वाले वो होने वाले ब्लू और वाइट कलर यहाँ पे हमको देखने को मिलने वाले हैं। वैसे तो डिस्क्रिप्शन में आपको सभी डिटेल मिल ही जाएगी। उसी के साथ साथ यहाँ पे सबसे पहले जो इसकी जो फर्स्ट लॉन्चिंग हुई थी, मतलब ये किस देश में आया था, तो ये आया था एक कंबोडिया में, और इंडिया में ये आने वाला है दस जून को। वैसे तो इसकी जो डिस्प्ले वो काफ़ी ठीक है, सिक्स पॉइंट फाइव इंच इसकी इसमें डिस्प्ले है। इसका जो प्रोसेसर है वो है क्वालकॉम स्नैपड्रैगन का सिक्स सिक्सटी फाइव सौ। और उसी के साथ साथ जो इसका लॉन्चिंग बताया गया था वो था दस जून को, मतलब ये आप अभी परचेस कर सकते हैं फ़ोन को फ्लिपकार्ट के ऊपर, यहाँ पे आपको मिल ही जाएगा। और इसका जो रैम होने वाला है वो एट जी बी रैम और one twenty eight G B आपको देखने को मिलेगी। उसी के साथ साथ आपको इसमें मिलेगी पाँच हज़ार एम एच की बैटरी, और मतलब पाँच हज़ार एम एच की बहुत बड़ी बैटरी आपको देखने को मिल रही है। उसी के साथ साथ जो सिर्फ प्रोसेसर के मामले में बहुत कम देखने को मिल रहा है, मतलब इसका जो प्रोसेसर है वो है सिक्स सिक्सटी फाइव का प्रोसेसर है मेरे हिसाब से, मुझे नहीं पता इतना, लेकिन खैर मैं तो सोच रहा हूँ इसका प्रोसेसर बहुत ही कम है। आप क्या सोचते हैं जरूर नीचे कमेंट्स में बताइए। और यहाँ पे मैंने जैसे कि बताया था, ये फर्स्ट अनवील्ड हुआ था अप्रैल में, जो कि कंबोडिया में। वैसे तो यहाँ पे इंडिया में लॉकडाउन ही चल रहा था उसी दौरान, लेकिन खैर अभी ये लॉन्च हमको देखने को मिल रही वाला है दस जून को। खैर मैं उसकी रिव्यू यूनिट परचेस कर सकता हूँ या फिर उसकी अनबॉक्सिंग की वीडियो आ सकती है, ऐसी संभावना, मतलब ऐसा मैं चाहता हूँ कि इसका एक रिव्यू यूनिट खरीदूँ या आपके लिए एक वीडियो बनाऊँ। और यहाँ पे बात करते हैं इसके आ, मतलब ये किस किस ऑनलाइन शॉपिंग वेबसाइट के ऊपर अवेलेबल है, तो ये है अमेजोन के ऊपर अवेलेबल होगा, फ्लिपकार्ट के ऊपर अवेलेबल होगा, पेटीएम के ऊपर अवेलेबल होगा और टाटा का, मतलब ये सब जो कि ऑनलाइन वेबसाइट है शॉपिंग की, आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिलेगी। उसी के साथ साथ यहाँ पे उसकी प्राइस तो रफली आपको ये मिल सकता है, मैंने जो प्राइस बताई थी तो वो है, लेकिन उसी के साथ साथ मैंने सत्रह हज़ार बताया था, लेकिन रफली मैं आपको बता दूं कि कंबोडिया में कंबोडिया में उनने जो प्राइस रखी थी वो थी अठारह हज़ार सात सौ रुपये। और ये दो कलर्स में अवेलेबल किया था, जो कि ब्लू और ब्लैक कलर में। तो देखते हैं, स्टार ब्लू था, तो ये कंप्लीट है इस फ़ोन का। और उसी के साथ साथ यहाँ पे जो रन होता है ये होता है Android based fun touch ten के ऊपर, और सिक्स पॉइंट फाइव इंच की इसका डिस्प्ले है। और उसके साथ साथ यहाँ पे पंच Display with hole punch design आपको देखने को मिलेगी। और यहाँ पे इसकी प्राइमरी शूटर्स की बात करते हैं, मतलब प्राइमरी कैमरा की बात करते हैं, तो वही तेरह मेगापिक्सल का, आठ मेगापिक्सल का आपको मिलेगा वाइड एंगल, और वन और टू मेगापिक्सल का मिलेगा आपको पोर्ट्रेट, और और एक दो मेगापिक्सल का आपको देखने को मिलेगा माइक्रो कैमरा। तो फ्रंट कैमरा होगा सोलह मेगापिक्सल का। उसी के साथ साथ फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट नहीं है इस बार इस फोन में। और यहाँ पे आपको वैसे तो मिलती है कनेक्टिविटी के ऑप्शन, जो कि होगी four G, dual band WiFi, G P S, U S B type C. U S B type C बहुत ही अच्छा होता है, आपके फ़ोन में होना ही चाहिए वो, क्योंकि बहुत फास्ट चार्ज करता है। दोस्तों मुझे उम्मीद है आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी होगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दो, और एक बार नए वीडियो के साथ मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद।